हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel maths by Jitendra Kumar में स्वागत है। हम दी लाप्लास ट्रांसफॉर्म पढ़ रहे और हमारी एक्सरसाइज सेकंड चल रही। ठीक है, चलिए हमने पिछले टर्म पे एट तक क्वेश्चन किए थे। अब क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए। एफ टी बराबर ये फंक्शन दे रखा, इसमें हमें Laplace of F T find करना। एफ टी बराबर ये फंक्शन दे रखा, क्या निकालना? लाप्लास ऑफ एफ टी निकालना। तो लाप्लास ऑफ एफ टी निकालना तो we know that Laplace of F T बोलिए क्या होता है? We know that Laplace of F T का फॉर्मूला क्या होता है? लाप्लास ऑफ एफ टी का फॉर्मूला होता है integral zero to infinity, integral zero to infinity e की power minus P T F T D T. इस इंटीग्रल को इसके अकॉर्डिंग दो जगह ब्रेक कर दीजिए। एक बार तो टी से टी की लिमिट जीरो से छोटी और टी की लिमिट वो, ठीक है, टी की लिमिट पाई बाई थ्री से छोटी और एक बार टी की लिमिट पाई बाई थ्री से बड़ी। ठीक है, तो पाई बाई थ्री से छोटी कहाँ तक होगी, इसको देखिए हम जब ब्रेक करेंगे जीरो से लेके पाई बाई थ्री, इसका मतलब है पाई बाई थ्री से छोटी, पाई बाई थ्री से छोटी कहाँ तक, जीरो तक। ई की power minus P T F T D T plus pi by three से बड़ी, टी की जो लिमिट है पाई बाई थ्री से बड़ी और बड़ी कहाँ तक, इन्फिनिटी तक। तो ये आ जाएगा भैया पाई बाई थ्री से लेके इन्फिनिटी तक ई की power minus P T F T into D T. जब पाई बाई थ्री से छोटी है लिमिट तो इसकी वैल्यू किसके बराबर है, ज़ीरो के बराबर है। पाई बाई थ्री से लेके इन्फिनिटी ई की power minus P T F T की वैल्यू बोलिए ये रही sine t minus pi by three into D T. तो ये इंटीग्रल कर दीजिए। ये इंटीग्रल सोल्व करने के लिए एक फार्मूला याद रखिए, ई की power a x into sine b x into d x किसके बराबर होता है ये फार्मूला, ई की पावर ए एक्स बटे a square plus b square a sine b x minus b cos b x plus c, इसके बराबर होता है ये फार्मूला। ए की जगह कौन है, ए की जगह है माइनस पी और बी का मान x का कोफिशिएंट यहाँ t में दे रखा तो t का कोफिशिएंट वन, b का मान है वन, ए का मान तो ये रहा और b का मान कितना भैया वन। तो बोलिए क्या आ जाएगा यहाँ से, इस इंटीग्रल की वैल्यू बोल दीजिए वहाँ से।
ई की power minus P T upon minus P का स्क्वायर प्लस पी स्क्वायर हो जाएगा, प्लस वन स्क्वायर आएगा, ए का मान minus P sine T minus pi by three, T minus pi by three minus B का मान तो वन है ना, बी का मान कितना भी वन है, तो one into cos T minus pi by three. चलिए भैया लिमिट बोल दीजिए कितनी, लिमिट बोल दीजिए zero to zero to pi by three. चलिए वो जी वो पाई बाई थ्री से लेके इन्फिनिटी कितनी लिमिट है भाई, पाई बाई थ्री से लेके इन्फिनिटी तक लिमिट है ये। चलिए अपर लिमिट रखूँगा तो ई की पावर माइनस इन्फिनिटी से तो आ जाएगा ज़ीरो, ठीक है। माइनस लोअर लिमिट रखिए, लोअर लिमिट रखिए, पाई बाई थ्री रखना, पाई बाई थ्री रखूँगा तो ई की power pi by three into P या पी पाई बाई थ्री कह सकते हैं, कितना कह सकते हैं, P pi by three. Minus है तो माइनस ही आएगा, माइनस है तो भैया क्या आएगा, माइनस ही आएगा। अपोन में बोलो पी स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। यहाँ पे आगे मान रखिए, पाई बाई थ्री रखूँगा तो pi by three minus pi by three zero sine zero zero, ये हो जाएगा जीरो। चलिए यहाँ भी रख दीजिए, कोस ज़ीरो का मान वन आ जाएगा, कोस ज़ीरो का मान कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, तो ये आ जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो कितना आंसर आ गया, ई की power minus P pi by three upon P square plus one, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया, नोट कर लेंगे इसको भी। चलिए इस एक्सरसाइज में एक क्वेश्चन और है, क्वेश्चन नंबर टेन। चलिए अब क्वेश्चन नंबर टेन करेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन देख लीजिए। चलिए तो क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, लाप्लास ऑफ एफ टी दे रखा है ये वन अपॉन पी ई की power minus one upon P, ये गिवन है और सिद्ध करना हमें, सिद्ध करना, ठीक है। लाप्लास ऑफ ई की power minus T F three T बराबर सिद्ध करना ई की power minus three upon P plus one upon P plus one, ये सिद्ध करना, ठीक है। तो चलिए सिद्ध करते हैं इसको। लेफ्ट हैंड साइड ले लीजिए, लेफ्ट हैंड साइड ले लीजिए, लाप्लास बताइए किसका निकालना हमें, ई की power minus T F थ्री टी का लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना। तो बाई फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम से कर दीजिए इसको, by first shifting theorem, by first shifting theorem. चलिए फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम से बोलिए क्या आएगा। फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम से लाप्लास ऑफ निकालना पड़ेगा एफ थ्री टी का, एफ थ्री टी का निकालना पड़ेगा, एफ थ्री का लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना पड़ेगा, ठीक है। और पी की जगह क्या रख देंगे, पी की जगह क्या रख देंगे, माइनस है ना, यहाँ माइनस है तो प्लस आएगा, पी प्लस वन रख देंगे। इसमें लगा दीजिए by change of scale property. Change of scale property होती क्या है, चेंज ऑफ स्केल प्रॉपर्टी ये होती है एफ ए पी का लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना हो तो वन अपॉन ए आ जाएगा, one upon A F A T का, ए टी का, ठीक है। तो लाप्लास ऑफ एफ टी का निकालते हैं, ठीक है। और ये बताइए पी की जगह क्या रखते हैं, पी अपॉन ए रखते हैं। तो ये हमारे चेंज ऑफ स्केल प्रॉपर्टी इसके अंदर लगा दीजिए, चेंज ऑफ ए की जगह तीन है तो लिख दें by change of scale property, by change of scale property, change of scale property लगा दीजिए। तो बताइए क्या आ जाएगा, वन अपॉन थ्री कितना आ जाएगा, one upon three Laplace of F T, Laplace of F T, ठीक है। और ये बता दीजिए पी की जगह क्या रखना, पी की जगह रखना पी अपॉन ए, ए की जगह तीन है तो तीन आ जाएगा। और ये बाद वाला भाई, बाद में पी की जगह क्या रखना, पी प्लस वन रखना, ठीक है। तो चलिए लाप्लास ऑफ एफ टी ऊपर से देख लीजिए किसके बराबर है। पहले अंदर वाले को सोल्व करिए इसको, पहले अंदर वाले को सोल्व करिए। चलिए तो देखिए, ठीक है, वन बाई थ्री बोलना इसका, one upon P, one upon P E की power minus one upon P. P की जगह बताइए क्या रखना, पी की जगह क्या रखना, पी अपॉन थ्री, और लास्ट में पी की जगह कितना रखना, पी प्लस वन रखना। चलिए पी अपॉन थ्री रख दीजिए पहले, पी की जगह कितना रख दीजिए, पी अपॉन थ्री, तो ये आ जाएगा भाई One upon three, P upon three रखूँगा तो थ्री ऊपर चला जाएगा, थ्री अपॉन पी बच जाएगा, ई की पावर माइनस पी की जगह क्या रखना, पी अपॉन थ्री, तो माइनस के थ्री अपॉन पी हो जाएगा। और सबसे लास्ट में पी की जगह क्या रखना, पी प्लस वन रखना, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, पी की जगह पी प्लस वन रख दीजिए, ई की पावर तो कितना माइनस के थ्री अपॉन पी की जगह पी प्लस वन रख दीजिए, बटी पी की जगह क्या रख दीजिए, पी प्लस वन। ठीक है, तो ये रख दिया, यही लाना था। तो कौन सी साइड आ गई हमारी, राइट हैंड साइड आ गई, हैंस प्रूव्ड। ठीक है, करिए। ठीक है, ये एक्सरसाइज तो कंप्लीट हुई। ठीक है, अब नेक्स्ट एक्सरसाइज के लिए पहले कुछ फॉर्मूले लिखेंगे, फिर थर्ड एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। चलिए एक्सरसाइज थर्ड के लिए कुछ फार्मूले देख लीजिए। देखिए लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना डेरिवेटिव ऑफ एफ टी का, एफ टी के अवकल गुणांक का हमें लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना। ठीक है, तो इसका जो डेरिवेटिव होता है, अवकल गुणांक होता है, क्या होता है वो एफ डैश टी होता है। एफ टी का डेरिवेटिव कौन होता है, एफ टी। तो लाप्लास ट्रांसफॉर्म किसका निकालना हमें, एफ टी का निकालना। तो Laplace transform F dash T का निकालना, लाप्लास ट्रांसफॉर्म किसका निकालना, एफ डैश टी। तो Laplace transform F dash T का होता है P Laplace transform F T minus F zero. ठीक है, तो इसको याद रखिए। इसके बाद मल्टीप्लिकेशन बाई टी की power N, multiplication by T की पावर एन, लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना टी की पावर एन एफ टी का निकालना। तो ये होता है माइनस वन की पावर एन, एन बार डिफ्रेंशिएशन पी के रेस्पेक्ट, किसका, लाप्लास ऑफ एफ टी का। इसके बाद डिवीजन बाई टी भी याद रखना आपको, Laplace of one upon T F T का निकालना। तो ये इंटीग्रल के बराबर होता है, पी से लेके इन्फिनिटी तक इसकी लिमिट होती है। Laplace of F T, P की जगह क्या रखी है, X into D X, X के रेस्पेक्ट इसका इंटीग्रल कर दीजिए। ठीक है, तो इनको आप लोग नोट कर लीजिए। अब हम इसमें एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं, एक्सरसाइज थर्ड। एक बार चलिए और बता देता हूँ मैं, लाप्लास ट्रांसफॉर्म किसका निकालना, derivative of F T, F T के अवकल गुणांक का डेरी, ठीक है, अवकल गुणांक का यानी कि डेरिवेटिव का क्या निकालना, लाप्लास ट्रांसफॉर्म निकालना। तो लाप्लास ट्रांसफॉर्म इसका डेरिवेटिव एफ टी का क्या होता है, एफ डैश टी किसके बराबर होता है, P Laplace of F T minus F zero.
ठीक है, इसको याद रखिए। फिर मल्टीप्लिकेशन बाई टी की power n, multiplication by t की पावर एन, ठीक है, फंक्शन में किससे गुना होगी, टी की पावर एन से गुना होगी। तो लाप्लास ट्रांसफॉर्म टी की power n into f t का निकालना तो किसके बराबर आएगा, माइनस वन की पावर एन, एन बार डिफ्रेंशिएशन पी की रेस्पेक्ट और लाप्लास ऑफ किसका, एफ टी का, यानी कि लाप्लास ऑफ एफ टी का ही कितने बार डिफ्रेंशिएशन करना, एन बार डिफ्रेंशिएशन करना। Division by t, division by t, Laplace of one upon t f t का निकालना। Integral p to infinity, integral p to infinity Laplace f t का पी की जगह कितना रखेंगे, एक्स इंटू डी एक्स। तो इस इंटीग्रल की वैल्यू निकाल लेंगे तो इसका लाप्लास निकल जाएगा। इनको नोट कर लीजिए। एक्सरसाइज थर्ड देखिए, अब एक्सरसाइज थर्ड देखिए। चलिए पहले क्वेश्चन में क्या दिया, Laplace of t into cos A t का निकालना। तो इसका लाप्लास निकालने के लिए कभी हमने फार्मूला पढ़ा, एक अभी हमने फार्मूला पढ़ा, क्या पढ़ा, टी की power n f t, f t बराबर, ठीक है, किसके बराबर आएगा ये, ठीक है, अभी मैंने बताया था ये क्या बताया था, माइनस वन की पावर एन माइनस वन की पावर एन और कितने बार डिफ्रेंशिएशन, ठीक है, कितने बार डिफ्रेंशिएशन, एन बार डिफ्रेंशिएशन किसके रेस्पेक्ट, पी के रेस्पेक्ट, किसका निकालते हैं, लाप्लास ऑफ एफ टी का निकालते हैं, लाप्लास ऑफ एफ टी का, ठीक है। चलिए ये वाला रूल लगा दीजिए, ये वाला रूल लगा दीजिए, साइड में लिख देना इसको। तो ये टी की पावर कितनी यहाँ पे वन है, तो माइनस वन की पावर वन एक बार डिफ्रेंशिएशन पी की रेस्पेक्ट, लाप्लास एफ टी की जगह कौन है, cos A t, Laplace of किसका, कोस ए टी का, किसका, कोस ए टी का। माइनस वन की पावर वन आएगा ना, एन का मान वन है, तो ये आ गया भैया माइनस के वन ही बन जाएगा ये। D upon D P, D upon D P इसका लाप्लास ट्रांसफॉर्म बोलिए, कोस है तो पी अपॉन आएगा, P upon P square plus A square आएगा, ठीक है भाई। कोस है तो ऊपर कितना आता है पी, और हाइपरबोलिक यदि होता है ये क्या होता है, हाइपरबोलिक यदि होता है तो माइनस का आता, और सर्कुलर है तो कैसा आता है, प्लस का। चलिए इसका डिफ्रेंशिएशन कर दीजिए, माइनस तो बाहर है ही, ठीक है, इसका डिफ्रेंशिएशन कर दीजिए। चलिए डिवाइड रूल से करेंगे, भाग विधि से करेंगे, P square plus A square, P का करूँगा तो वन आएगा, माइनस पी को ऐसे ही रखेंगे, फिर इसका करेंगे इंटू टू पी आएगा बटे P square plus A square का होल स्क्वायर, ठीक है। तो कितना आ जाएगा ये, minus P square plus A square minus के कितना बच जाएगा ये, two P square, two P square, ठीक है। अपॉन में बोल दीजिए, ठीक है, अपॉन में बोलिए क्या आ जाएगा, हम्म अपॉन में तो यही है P square plus A square का होल स्क्वायर, ठीक है। तो घटा दीजिए और ये माइनस का प्लस हो जाएगा, पी स्क्वायर माइनस, तो ये ऊपर बच जाएगा P square minus A square, कितना बच जाएगा ऊपर P square minus A square, upon में देखो भाई कितना, P square plus A square का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये इसका आंसर आ गया, ठीक है। आंसर चेक कर लीजिए, पहले का कौन सा पार्ट है, first P square minus A square बटे P square plus A square, जबकि पी बड़ा है किससे, जीरो से, ठीक है। तो कोस वाले रूल में तुमने पढ़ा भी होगा, पी की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो, वहाँ पे मैंने बताई भी थी क्यों ये जीरो से बड़ी होती है, ठीक है। तो चलिए इसको नोट कर लीजिए, इसको नोट कर लीजिए। इस तरह का क्वेश्चन चलिए और भी कर लेते हैं। सेकंड ऐसा ही है, सेकंड पार्ट ऐसा ही है, मैं दूसरे का फर्स्ट पार्ट कराऊंगा अब। चलिए दूसरे का फर्स्ट भी लगभग कुछ ऐसा ही है, वहाँ पर टी की पावर दो दे रखी, तो दूसरे का फर्स्ट पार्ट देखो। चलिए दूसरे का फर्स्ट पार्ट देखिए। दूसरे का फर्स्ट पार्ट करने के लिए आपको ये फार्मूला याद होगा, लाप्लास ट्रांसफॉर्म ऑफ टी की पावर एन एफ टी, टी की power n into F T किसके बराबर होता है बोलिए भैया, किसके बराबर होता है, माइनस वन की पावर एन, एन बार डिफ्रेंशिएशन पी की respect Laplace of F T, ठीक है। तो यहाँ तो एन का मान दो है, तो माइनस वन की पावर टू दो बार ही डिफ्रेंशिएशन करना पड़ेगा पी की रेस्पेक्ट करना। लाप्लास ऑफ एफ टी की जगह कौन है, साइन ए टी, तो बोलिए कितना, किसका करना, साइन ए टी का लाप्लास ट्रांसफॉर्म बोल दीजिए भाई, माइनस वन का स्क्वायर थे तो प्लस ही हो जाएगा। दो बार हमें डिफ्रेंशिएशन करना, पी की रेस्पेक्ट करना, इसका लाप्लास बोलिए, इसका लाप्लास आएगा ए बटे P square plus A square, ठीक है। इसको लिख लेंगे D upon D P, D upon D P और डी अपॉन डी पी किसका, ए बटे P square plus A square का कर दीजिए differentiation, D upon D P, इसका डिफ्रेंशिएशन कर दीजिए, इसका डिफ्रेंशिएशन आ जाएगा माइनस ए बटे P square plus A square का होल स्क्वायर। अंदर वाले का भी करेंगे भाई, जैसे वन अपॉन एक्स का करते हैं, वन अपॉन एक्स का कितना होता है माइनस के वन अपॉन एक्स स्क्वायर, फिर देखिए इसको वन अपॉन एक्स ही पढ़िए, minus one upon x square, फिर अंदर वाले का भी करेंगे, इंटू कितना आ जाएगा टू पी आ जाएगा, इंटू कितना आ जाएगा टू पी। कांस्टेंट को तो आगे ले लीजिए माइनस टू ए, तो डी अपॉन डी पी हमें किसका करना, पी बटे पी बटे P square plus A square के होल स्क्वायर का करना, कर दीजिए इसका डिफ्रेंशिएशन माइनस टू ए, कर दीजिए इसका डिफ्रेंशिएशन कर दीजिए भाई, P square plus A square का होल स्क्वायर ऐसी रखिए, पी का वन आ जाएगा, पी को ऐसी रखिए, इसका करेंगे two P square plus A square, अंदर भी वाले का भी करेंगे इंटू टू पी बटे P square plus A square का होल स्क्वायर का भी स्क्वायर करेंगे तो पावर कितनी आ जाएगी फोर आ जाएगी, की पावर कितनी आ जाएगी भाई फोर आ जाएगी। समझ में आ गया भाई, इसको ऐसी रखा, पी का कर दिया, पी को ऐसी रखा, फिर इसका कर दिया टू, फिर अंदर का वाले का भी कर दिया। कॉमन बताइए P square plus A square common लेके कट जाएगा तो इसकी पावर तीन बचेगी, इसकी पावर तीन बचेगी तो माइनस के कितना बच जाएगा भाई टू ए, यहाँ से बोलो क्या बचेगा P square plus A square, ठीक है। जब कॉमन लेंगे तो यहाँ माइनस के फोर पी स्क्वायर बच जाएगा ना, फोर पी स्क्वायर वो तो कट जाएगा एक कॉमन लेके, बटे में बताइए क्या बचेगा P square plus A square की पावर तीन बच जाएगी। भाई ये कॉमन लेके जब कटेगा तो पावर इसकी कितनी बच जाएगी तीन, ठीक है। इसमें से इसको घटा देंगे और माइनस से गुना कर देंगे तो आ जाएगा इसका आंसर, ठीक है। चलिए कर लीजिए दूसरे का कौन सा पार्ट हो गया, ये हमारा फर्स्ट पार्ट हो गया।
तीसरे का सेकंड पार्ट देखिए, ये सिद्ध करना हमें, ठीक है। तो ये सिद्ध करना तो इसमें लेफ्ट हैंड साइड ले लीजिए, left hand side first part भी हो जाएगा, उसमें टी की पावर तीन दे रखा तो वहाँ पे तीन बार तुम्हें डिफरेंशिएशन करना, डिफरेंशिएशन तो आता ही है तो हो जाएगा, ठीक है। तीसरे का फर्स्ट को कर लेना, लाप्लास ट्रांसफॉर्म किसका करना भाई, टी की पावर एन इंटू ई की पावर ए टी। तो ई की पावर ए टी की फॉर्म में दे रखा तो इसको कर दीजिए तुम भाई, वैसे तो इससे भी कर सकते हैं टी की पावर एन वाले से एन बार डिफरेंशिएशन करके, ठीक है। लाप्लास किसका, इसका, उससे भी कर सकते हैं, पर इस, जो आसान रहेगा ये, इसको तुम करिए फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम से। फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम क्या थी, ई की power A T F T का लाप्लास ट्रांसफॉर्म क्या होता था बोलिए भाई, ये होता था लाप्लास ऑफ केवल किसका निकालिए, एफ टी का निकालिए, और पी की जगह पी माइनस ई रख दीजिए, पी की जगह पी माइनस ई रख दीजिए। तो यहाँ पे देखिए भाई, बाई लिख दीजिए फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम से, by first shifting theorem, by first shifting theorem, चलिए बोलिए लाप्लास ऑफ किसका, टी की पावर एन का, पी की जगह क्या रख देंगे, प्लस का ए है तो पी की जगह क्या रख देंगे, पी माइनस ए रख देंगे। टी की पावर एन का कितना होता है, गामा में लिख दो या फैक्टोरियल में, फैक्टोरियल एन बटे पी की पावर एन प्लस वन, और पी की जगह क्या रखना, पी की जगह क्या रखना, पी माइनस ए रख दीजिए। तो फैक्टोरियल एन बटे रख दीजिए पी माइनस ए की पावर एन प्लस वन, ठीक है। तो यही लाना हमें, तो ये सीध हो गया, कौन साइड आ गई, right hand side, hence proved, ठीक है। तो कर लीजिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर का फर्स्ट पार्ट लाप्लास ट्रांसफॉर्म इसका निकालना। तो यहाँ देखिए टी की पावर वन है, टी की पावर वन है तो इसको लिखेंगे माइनस वन की पावर वन, एक बार डिफ्रेंशिएशन पी के रेस्पेक्ट में लाप्लास ट्रांसफॉर्म इसका, लाप्लास ट्रांसफॉर्म किसका, three sine two t minus two cos two t का।
तो बाहर तो आ गया भाई minus d upon d p, इसका लाप्लास ट्रांसफॉर्म बोल दीजिए क्या आ जाएगा, थ्री, इसका कितना आएगा ए अपॉन ए की जगह दो है, ए की जगह कौन है दो बटे P square plus two square minus two, कोस में ऊपर ना पी आता है, P square plus two square आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा यहाँ से P square plus two square minus d upon d P, तो यहाँ आ जाएगा सिक्स माइनस टू पी बटे पी स्क्वायर प्लस फोर। ठीक है, अब माइनस की चलो अंदर गुना कर दो, डी अपॉन डी पी, ठीक है, d upon D P minus की गुना करूँगा तो टू पी माइनस सिक्स हो जाएगा ना, upon P square plus four. ठीक है, इसका डिफ्रेंशिएशन कर दीजिए, इसका डिफ्रेंशिएशन कर दीजिए, पी स्क्वायर प्लस फोर, इसका करेंगे into two, two P minus six को ऐसे ही रखेंगे, इसका करेंगे टू पी बटे में बोलिए पी स्क्वायर प्लस फोर का होल स्क्वायर, तो ये बच गया भाई कितना, two P square plus eight minus four P square plus twelve P upon P square plus four का होल स्क्वायर। तो ये घटा दीजिए इसमें से, minus two P square plus twelve P plus eight upon P square plus four का होल स्क्वायर। ठीक है, कॉमन ले लीजिए, दो कॉमन आ जाएगा, दो कॉमन ले लेंगे तो minus P square plus six P plus four upon P square plus four का होल स्क्वायर। ठीक है, करिए, चलिए इसका आंसर हमारा बिल्कुल ठीक आंसर आ गया है। वैसे यहीं छोड़ रखा है इन्होंने, हमने दो को ले लिया, कोई बात नहीं, यहाँ भी छोड़ सकते हैं इसको। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी हम नेक्स्ट टाइम पे कराएंगे। और हमारा पेड कोर्स एप्लीकेशन पे चल रहा है, ठीक है। अलजेब्रा की जो लाइव क्लास होती है सुबह दस बजे होती है, जिसमें अलजेब्रा में आपके तीन चैप्टर हो चुके हैं, ठीक है। और जो जितनी भी क्लास हो चुकी हैं उनकी क्लास सभी एप्लीकेशन पे ही अवेलेबल होती है एग्ज़ाम टाइम तक, वो वीडियो आप कभी भी देख सकते हैं, ठीक है। तो यदि आपको हमारा पेड कोर्स परचेज करना तो वो आपको एप्लीकेशन Pcm guru पे मिलेगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। हमारे एप्लीकेशन को, ठीक है, लिंक द्वारा डाउनलोड कर सकते हैं या सीधे प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। जो फीस होती है मात्र बारह सौ रुपये पर बुक होती है, बारह सौ रुपये पर बुक। और यदि दो बुक होती है एक सेमेस्टर में, और यदि तुम दोनों बुक ही एक साथ जमा कराते हो, ठीक है भाई, वैसे तो दोनों बुक की कितनी बैठती है, चौबीस सौ फीस होती है, और यदि दोनों बुक की एक साथ जमा कराओगे तो केवल दो हज़ार पे करनी होगी, ठीक है। तो हमारा पेड कोर्स परचेज़ करने के लिए आप लोग nine six nine zero double two double four double eight पे व्हाट्सअप मैसेज करके हमारा कोर्स परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे आपको व्हाट्सएप पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी किस तरीके से फ़ीस सबमिट करानी, ठीक है। और जो भी ज़्यादा जानकारी आपको लेनी हो तो इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करके आप जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you very much.